जय शनिदेव। प्रिय भक्तगणों, मैं guru rajneesh rishi शनि पीठ मंदिर ईस्ट पटेल नगर नई दिल्ली से आज पुनः आप सभी लोगों के समक्ष उपस्थित हुआ हूँ आपका आज का अपना डेली राशिफल लेकर, दैनिक राशिफल लेकर। किंतु राशिफल देखने से पहले आपको पता होना चाहिए कि आप किस राशि का राशिफल देख रहे हैं। क्या वास्तव में वो आपकी राशि जन्म कुंडली के अनुसार, आपकी जो प्रॉपर जन्म कुंडली बनी हुई है उसके अनुसार उसमें लिखी हुई राशि है? अगर ऐसा है तो वो निश्चित रूप से आपको सूट करती है। हमारा जो राशिफल है वो आपको सूट करता है। या जिन लोगों के पास जन्म कुंडली है ही नहीं और वो केवल अपने नाम को जानते हैं, उनको तो यहां तक नहीं पता कि उनकी राशि क्या है, तो ऐसे लोगों के लिए स्क्रीन पर इस समय जो टेबल आ रही है उस टेबल में वो व्यक्ति अपने नाम के प्रथम अक्षर से अपनी राशि देख सकते हैं और उस राशि के अनुसार अपना राशिफल देख सकते हैं। इसके अलावा मैं आपसे कहना चाहूंगा कि जो ये राशिफल है ये ग्रह गोचर की वो स्थिति है जो ब्रह्मकालीन कुंडली के अनुसार बनाई जाती है। हालांकि आप सभी के जन्म कुंडली के ग्रह बिल्कुल अलग अलग होते हैं, तो विशेष रूप से जब हम राशिफल की बात करते हैं तो आपका जो अपनी जन्म कुंडली है उसको देखकर उससे संबंधित उपाय करना ही सर्वश्रेष्ठ होता है। तो कभी भी आप कोई उपाय कराएं, कोई एस्ट्रोलॉजिकल हेल्प लें, किसी से भी लें, तो आप अपनी जन्म कुंडली के अनुसार, अगर आपके पास अपनी जन्म कुंडली, date of birth, time of birth नहीं है, तो आप अपनी जो चेहरे के अनुसार किसी योग्य विद्वान व्यक्ति से परामर्श करें। और आप चाहें तो हमारे नंबर पर भी हमसे संपर्क करके अपनी परेशानियों के अनुसार अपनी परेशानियों के लिए उपाय जान सकते हैं। इसके अलावा मैं उन लोगों से बात करना चाहूंगा जो लोग कि बिल्कुल फ्री में अपने परेशानियों के लिए उपाय जानना चाहते हैं। उन लोगों के लिए हमने अपने शनिपीठ मंदिर की तरफ से एक मोबाइल ऐप लॉन्च करी है।
उस ऐप का जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है इस वीडियो की। उस ऐप को डाउनलोड करें और अपनी परेशानियों के हिसाब से आप उपाय जान सकते हैं। वहां पर हमने swami prince rishi जी की एवं उनके दो असिस्टेंट साधक और साधिकाएं उनकी ड्यूटी लगा रखी है आप लोगों की मदद करने के लिए। लेकिन वहां पर केवल उपाय आप लोगों को विदाउट एनी कॉस्ट यानी बिल्कुल मुफ्त में बताए जाते हैं, जो उसे कोई भी जान सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं आपका आज का अपना राशिफल से पहले aaj ka panchang. आज विक्रम संवत 2077 दिनांक 5 अप्रैल 2020 चैत्र मास की शुक्ल पक्ष की द्वादशी तिथि है, रविवार का दिन है। आसमान में शूल नामक योग बना हुआ है और माघ नक्षत्र का तीसरा चरण चल रहा है। आज का जो rahu kaal है वह शाम को 5:07 से 6:41 तक रहने वाला है। इस rahu kaal के दौरान आप लोग किसी भी प्रकार के शुभ कार्य ना करें, क्योंकि इस समय पर किए गए शुभ कार्य जो है आपको अपना फल नहीं देते हैं। बात करते हैं वृष राशि वालों की। तो वृष राशि वालों, आपको अचानक से शुभ फलों की प्राप्ति इसलिए होने लगी है क्योंकि आपके जो स्टार हैं वो अचानक से सुधरने लगे हैं और आपको आशीर्वाद दे रहे हैं, बलशाली हो रहे हैं आपके राशि में बैठकर। तो निश्चित रूप से जब राशि का मालिक राशि में बैठकर आपको बल प्रदान करेगा, शुक्र देवता आपको बल प्रदान करेंगे, जो वैसे ही लक्ष्मी के देवता, तो आपके जीवन में कहीं ना कहीं तो मजबूती आएगी, खुशियां आएंगी, आनंद की अनुभूति होगी। किंतु परिवारजनों के साथ आपकी उलझने अभी तक ठीक नहीं हुई हैं, उनको सुलझाने का प्रयास करें। आप उनको नहीं सुलझाएंगे तो आपके कार्यस्थल पर थोड़ी अड़चन आ सकती है। आपको तो चाहिए ये कि अपने परिवारजनों के सहयोग से उनकी सलाह मानकर, उनका आशीर्वाद लेकर अपने कार्यस्थल में बढ़ोतरी करने का प्रयास करना चाहिए, क्योंकि अगर आप कार्यस्थल में बढ़ोतरी करेंगे तो ही आपको उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे। बात करते हैं जो भाई बहनों के साथ आपके संबंधों की, तो भाई बहनों के साथ आपके संबंध आपकी माता की वजह से इस समय अच्छे हो सकते हैं। तो माता का आशीर्वाद लेते रहिए, भाई बहनों के साथ संबंधों को सुधारते रहिए। वैसे भी माता आपको कोई शुभ सूचना दे रही है आपकी आमदनी में वृद्धि के बारे में, तो माता की सहायता लेकर अपनी आमदनी को बढ़ाने का भरसक प्रयास करें, निसंदेह सफलता आपको मिलेगी। हो सकता है आपको कोई सरकारी नौकरी, प्रमोशन, कोई सरकारी इंक्रीजमेंट, कोई सरकारी इंटरव्यू, कोई प्रतियोगी परीक्षा में सफलता की सूचना या कोई सरकारी टेंडर इत्यादि की शुभ सूचना शीघ्र ही प्राप्त हो जाए। बात करते हैं स्टूडेंट्स की, तो स्टूडेंट्स इस समय अपनी बुद्धि से काम लेकर जो कुछ भी मेहनत करेंगे निश्चित रूप से उनके काम आने वाला है। अपने प्रयासों को जारी रखें, अंततः सफलता उनको प्राप्त हो सकती है। किंतु जो स्टूडेंट ऐसा महसूस करते हैं कि मेहनत करने के बाद भी उनके अच्छे नंबर नहीं आ रहे या उनका मन पढ़ाई लिखाई में लगता ही नहीं, किताबें सामने रखी रहती हैं, दिमाग कहीं और घूमने चला जाता है, तो ऐसे लोगों को astrology का सहारा लेकर निश्चित रूप से न सिर्फ पहले से ज्यादा अच्छे नंबर लाने चाहिए हर साल, अपितु उनका मन भी पढ़ाई लिखाई में लगना चाहिए। और इस बात के लिए तो हम भी गारंटी देते हैं कि हम ऐसा कर सकते हैं आपके साथ। तो आप बिना किसी झिझक के स्क्रीन पर आ रहे नंबरों पर हमसे संपर्क करें। बात करते हैं स्वास्थ्य संबंधित, तो स्वास्थ्य संबंधित सतर्कता ही इस समय सबसे बड़ी आवश्यकता बनी हुई है सभी के लिए। तो आप सतर्क रहें कोरोना नामक बीमारी से और अपने और अपने परिवार को स्वस्थ रखें। बात करते हैं उन लोगों की जिनकी अभी शादी ही नहीं हुई, शादी की उम्र निकली जा रही है, बाल सफेद पड़ने लगे हैं, चेहरे पर निराशा छाने लगी है, किंतु रिश्ता है कि बार बार टूट जाता है, आज तक शादी का लड्डू खाने को नहीं मिल रहा है। तो ऐसे लोगों से कहना चाहूंगा कि अब आपको अपने ग्रह दोषों को दूर करने के लिए, क्योंकि यह जो शादी में जो लेट लतीफी होती है, किसी भी कार्य में कभी जो अड़चन आती है, बार बार जब अड़चन आती है तो समझ लीजिए आपकी ग्रह खराब है। इसी वजह से आपको किसी कार्य विशेष में बार बार अड़चन आ रही है। नहीं तो कोई एक बार अड़चन आई, बात खत्म हो गई, आपका काम बन गया। किंतु बार बार अगर अड़चन आ रही तो आपकी ग्रह पीड़ा बहुत ज्यादा स्ट्रांग है। अपने ग्रह दोषों को शांत करिए। पूजा पाठ ही उनका उपाय नहीं है, पूजा पाठ में तो बहुत पैसे लगते हैं। आप किसी योग्य व्यक्ति के द्वारा अपनी ग्रह दोषों को दूर करने का प्रयास कीजिए। चाहे तो आप स्क्रीन पर आ रहे नंबरों पर हमसे मिलकर इन ग्रहों को ठीक कराकर अपने चेहरे के द्वारा, अपनी जन्म कुंडली के द्वारा, अपनी बर्थ डिटेल्स के द्वारा, email, phone call, video call या पर्सनली मिलकर हमसे संपर्क स्थापित कर सकते हैं और इस समस्या का हल ले सकते हैं। बात करते हैं जीवन साथी के बारे में, तो जीवन साथी से आजकल आपके संबंध बहुत अच्छे होने जाएंगे। अचानक से आपको खुशियां आपकी झोली में गिरती चली जाएंगी। जीवन साथी की वजह से आपके भाग्य में भी वृद्धि की संभावना स्पष्ट रूप से दिखाई दे रही है, किंतु नॉर्मल कोर्स में ऐसा होता नहीं है।
तो अगर कभी भी आप अपने जीवन में जीवन साथी के साथ तनाव महसूस करें, अड़चन महसूस करें, तो आप बिना किसी झिझक के जीवन साथी से संबंधित रतन की एक अंगूठी को मंत्रित प्राण प्रतिष्ठित जागृत कराकर अपने हाथ में धारण करें। अगर ऐसी अंगूठी आपको नहीं मिल पा रही है तो आप स्क्रीन पर आ रहे नंबरों पर हमारे यहाँ से ये अंगूठी अपने साइज के हिसाब से मंत्रसिद्ध, प्राण प्रतिष्ठित और जागृत कराकर घर बैठे या स्वयं आकर प्राप्त कर सकते हैं।
My name is Kumar. I coming from Dubai. I am too much financial and mentally tension. हम इधर स्वामी जी का पास आया। स्वामी जी हमको रिंग वेयर करने का बताया। रिंग वेयर किया, हमको सभी प्रॉब्लम सोल्व हो गया। हमको थोड़ा प्रॉपर्टी सेल करने का था, ये भी इधर आया, ये रिंग वेयर किया, ये भी सेल हो गया। अभी आप लोगों को प्रॉब्लम होएगा, ये इधर ये शनि मंदिर में आओ, गुरु जी को मिलो, आपका सभी प्रॉब्लम इधर से ठीक होएगा। 100% आपको वादा करता है।
वाहन या कोई एक्सीडेंट से संबंधित कोई अशुभ समाचार आपको हो सकता है, तो बहुत सावधानी पूर्वक यात्रा या वाहन चलाने का कार्य करें, या कोई भी ऐसा कार्य ना करें जिससे 1% भी दुर्घटना की संभावना हो। अपने आप को सुरक्षित रखने का भरपूर प्रयास करें। बात करते हैं कार्यस्थल के हालातों की, तो जैसा मैंने कहा था, परिवार के लोगों का आशीर्वाद लेकर आप अपने कार्यस्थल पर अपनी वृद्धि कर सकते हैं। माता का आशीर्वाद लेकर निश्चित रूप से आपकी आमदनी में वृद्धि होगी, तो आप आगे बढ़ते रहिए। जो बात करें निसंतान दंपतियों की, जिनकी शादी हुए बहुत साल हो गए हैं, डॉक्टरों के चक्कर लगा लगा कर थक गए हैं, या फिर उनको बार बार मिसकैरेज हो रहा है और डॉक्टर भी कोई हल नहीं निकाल पा रहे हैं, तो ऐसे लोगों से कहना चाहेंगे, जहाँ astrology खत्म होती है वहां से, जहाँ डॉक्टरी खत्म होती है वहां से astrology की शुरुआत होती है। तो आप astrology की हेल्प लें। हमें आप दोनों दंपति अपनी जन्म कुंडली दिखाएं, वीडियो कॉल के माध्यम से, फोन कॉल के माध्यम से, ईमेल के माध्यम से, या संभव जब भी संभव हो तो पर्सनली मिलकर भी ऐसा कर सकते हैं। हम निश्चित रूप से astrology के द्वारा आपकी हेल्प करने का भरपूर प्रयास करेंगे, जिससे संतान रूपी खुशियां आपके घर आंगन में खेलने लगे। बात करते हैं उन लोगों की जो प्रेम से संबंधित परेशानी से जूझ रहे हैं, तो आप अपने प्रेम संबंधों में सुधार के लिए अपनी बुद्धि विवेक का इस्तेमाल करें। निश्चित रूप से बुद्धि विवेक का इस्तेमाल करने से आपको इसमें मदद मिलेगी। आप बुद्ध देवता की पूजा भी कर सकते हैं, उनकी मंत्र पूजा करने से भी लाभ होगा। मंत्र पूजा करने की अगर विधि आपको चाहिए तो हमें इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाकर जो हमारा ईमेल है वहां से ईमेल कर दीजिए, हम आपको फ्री ऑफ कॉस्ट ये पूजा विधि भेज देंगे।
छोटी सी पूजा विधि है। किंतु जो लोग ऐसा नहीं करना चाहते वो बिना किसी झिझक के स्क्रीन पर आ रहे नंबरों पर अपने प्रेम संबंधों को मजबूत करने के लिए, अपनी लड़ाई झगड़ों को कम करने के लिए, प्रेम संबंधों में आ रही तनाव को दूर करने के लिए हमारी एस्ट्रोलॉजिकल हेल्प ले सकते हैं। निश्चित रूप से आपकी जन्म कुंडली या चेहरे के माध्यम से हम आपकी परेशानियों को दूर करने का भरपूर प्रयास करेंगे। आज के लिए बस इतना ही। शीघ्र ही पुनः मुलाकात होगी आपके नए ग्रह गोचर के साथ। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। जय शनिदेव।